मैं Dr. Irsad Ali Khan, सह आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana में कार्यरत हूँ। आज हम भारतीय संविधान की विशेषताओं के अगले पाठों का अध्ययन करेंगे। पहले हमने भारतीय संविधान की विशेषताएं में पंद्रह बिंदुओं का अध्ययन किया था, जिनमें हमने पढ़ा था लोकप्रिय प्रभुसत्ता पर आधारित संविधान है हमारा संविधान, निर्मित लिखित सर्वाधिक व्यापक संविधान है, सहमति और समायोजन का परिणाम है हमारा संविधान, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है हमारा संविधान, और लोकतांत्रिक गणराज्य, लोकतांत्रिक राज्य हमारा संविधान है, और गणराज्य समाजवादी राज्य है, धर्मनिरपेक्ष एवं पथनिरपेक्ष राज्य है, कठोरता एवं लचीलेपन का समन्वय है, संसदात्मक शासन प्रणाली है, एकात्मक लक्षणों सहित संघात्मक शासन प्रणाली है, संसदीय सर्वोच्चता और न्यायिक सर्वोच्चता के सिद्धांतों का मध्यम मार्ग है हमारा संविधान, मौलिक अधिकार यानी मूल अधिकारों का वर्णन हमारे संविधान में किया गया है जो भाग तीन में है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो भाग चार में है, और मौलिक कर्तव्य जो भाग चार क में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है। इसके पश्चात हम जो सोलह बिंदुओं का अध्ययन, सोलह बिंदु, सोलहवां बिंदु का अध्ययन करेंगे, जो विशेषताएं हैं वो है सर्वोच्च न्यायालय और अन्य स्वतंत्र अभिकरण है। यानी कि हम संविधान की सर्वोच्चता, संघीय परंपरा, नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा हेतु संविधान स्वतंत्र न्यायपालिका की व्यवस्था करता है। जब कभी कार्यपालिका आदेश या व्यवस्थापिका कानून संवैधानिक धाराओं का उल्लंघन करता है या वे अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर होकर कार्य करते हैं तो न्यायालय उन्हें अवैध घोषित करता है, कर सकता है। नागरिकों के अधिकारों की रक्षा हेतु न्यायालय बंदी प्रत्यक्षीकरण, परामादेश, प्रतिषेध, अधिकार पर्चा और उत्प्रेषण आदि लेखों को जारी कर सकता है। सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय देश के सभी न्यायालयों में पर बाध्यकारी होते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि संघात्मक शासन व्यवस्था में न्यायपालिका संविधान की व्याख्या और रक्षक होने के कारण उनका स्वतंत्र होना आवश्यक है। इसके अतिरिक्त संविधान द्वारा नागरिकों को प्रदान किए गए मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए भी न्यायपालिका की स्वतंत्रता नितांत आवश्यक होती है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता हेतु संविधान में अनेक विशेष व्यवस्थाएं की गई है, यथा सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होना, न्यायाधीशों को पद की सुरक्षा प्राप्त होना, न्यायाधीशों के कार्यकाल में उनके वेतन में कमी ना हो सकना और न्यायाधीशों के आचरण पर व्यवस्थापिका द्वारा विचार ना कर सकना इत्यादि। इस प्रकार न्यायपालिका स्वतंत्र है। पिछले जो भारत का संविधान लागू हुआ है तब से लेकर अब तक न्यायपालिका अपनी स्वतंत्रता का अनेक बार परिचय दे चुकी है। स्वतंत्र न्यायपालिका के अतिरिक्त संविधान में विशेष रूप से अन्य अभिकरण भी हैं जो स्वतंत्र हैं, जिनमें विशेष रूप से निर्वाचन आयोग, निर्वाचन आयोग, नियंत्रक महालेखा परीक्षक व संघ लोक सेवा आयोग प्रमुख हैं। इसके पश्चात हम सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का अंत और वैक्स मताधिकार का प्रारंभ का अध्ययन करते हैं, यानी कि संविधान नागरिकों को वैक्स मताधिकार प्रदान करता है। भारतीय संविधान में पहले इकसठवें संविधान संशोधन से पहले भारतीयों को 21 वर्ष तक, 21 वर्ष के होने के पश्चात, 21 वर्ष आयु प्राप्त करने के पश्चात ही उसे नागरिकों को मताधिकार निर्वाचन मत देने का अधिकार प्राप्त था। परंतु इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा 18 वर्ष की आयु प्राप्त प्रत्येक नागरिक यानी स्त्री पुरुष को निर्वाचन में मतदान करने का अधिकार प्राप्त है। सांप्रदायिक चुनाव निर्वाचन प्रणाली समाप्त कर दी गई है और संयुक्त निर्वाचन प्रणाली को अपना लिया गया है। जो पहले गुरु भार पद्धति था उसको समाप्त कर दिया गया है। केवल अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों, पिछड़े वर्गों के लिए विशेष व्यवस्थाएं इसमें की गई है। अर्थात हम कह सकते हैं कि ब्रिटिश शासनकाल में 1919 के कानून द्वारा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की पद्धति को लागू किया गया था, जिससे, जिसने भारत के विभिन्न प्रमुख संप्रदायों को एक दूसरे का विरोधी बना दिया। अतः नवीन संविधान के अंतर्गत सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का अंत कर वैक्स मताधिकार के आधार पर संयुक्त प्रतिनिधित्व की पद्धति को अपनाया गया है। करोड़ों व्यक्तियों को एक साथ मताधिकार प्राप्त प्रदान करना संविधान सभा का निश्चित रूप से एक साहसिक कार्य था। प्रोफेसर निवासम के अनुसार सांप्रदायिक चुनाव पद्धति की समाप्ति और वैक्स मताधिकार का प्रारंभ नए संविधान की महान क्रांतिकारी विशेषताओं में से एक रही है। इसके पश्चात जो है इकहारी नागरिकता यानी एकल नागरिकता, यानी कि संविधान में संघात्मक व्यवस्था की स्थापना करता हमारा देश, परंतु उसमें अन्य संघीय संविधानों की भांति दोहरी नागरिकता की व्यवस्था नहीं की गई है। यानी राष्ट्रीय एकता की आवश्यकताओं का अनुभव करते हुए भारतीय संविधान निर्माताओं ने इकहारी नागरिकता को अपनाया। भारत में नागरिक किसी भी क्षेत्र में निवास क्यों ना करता हो, सभी को एक ही नागरिकता प्राप्त है, वह है भारतीय नागरिकता। कानून नागरिकों को बंगाली, पंजाबी या मराठी के नाम से नहीं बल्कि भारतीय नागरिक के रूप में पहचानता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि भारतीय संविधान के द्वारा संघात्मक शासन की स्थापना की गई है और सामान्यतः ऐसा समझा जाता है कि संघ राज्य के नागरिकों को दोहरी नागरिकता प्राप्त होनी चाहिए। प्रथम संघ की नागरिकता यानी केंद्र की, देश की नागरिकता, और द्वितीय इकाई या राज्य की नागरिकता यानी प्रदेश की नागरिकता। परंतु संयुक्त जो जैसे कि हम कह सकते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका और अन्य संघ राज्यों में ऐसी व्यवस्था ही है, लेकिन भारतीय संविधान निर्माताओं का विचार था कि दोहरी नागरिकता भारत की एकता को बनाए रखने में बाधक सिद्ध हो सकती है। अतः संविधान निर्माताओं द्वारा संघ राज्य की स्थापना करते हुए भी दोहरी नागरिकता को नहीं वरन एकल नागरिकता, इकहारी नागरिकता के आदर्श को अपनाया गया है।
इसके पश्चात जो है अल्पसंख्यक तथा पिछड़े वर्गों के कल्याण की व्यवस्था की गई है, यानी कल्याण की विशेष व्यवस्था की गई है। यानी कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद जो है विशेष रूप से तीन सौ तैंतालीस सॉरी, तीन सौ तीस से तीन सौ बयालीस में, यानी कि इसमें अनेक बार प्रजातंत्र की आलोचना करते हुए इसे बहुमत का अत्याचार की संज्ञा दी जाती है, लेकिन भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों के धार्मिक, भाषीय, सांस्कृतिक हितों की रक्षा के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। इसके अतिरिक्त भारतीय संविधान में अनुसूचित जातियों, जनजातियों के क्षेत्रों के नागरिकों की सेवाएं, सेवाओं, विधानसभाओं, अन्य क्षेत्र, क्षेत्रों में विशेष संरक्षण प्रदान किया गया। अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों को संविधान के अनुच्छेद 330 और 332 के अंतर्गत लोकसभा तथा राज्य विधानसभाओं में आरक्षण प्रदान किया गया है। प्रारंभ में यह व्यवस्था 25 जनवरी 1960 तक के लिए की गई थी, किंतु संविधान में संशोधन कर इसकी समय सीमा को बढ़ाया जाता रहा है और पचानवे संविधान संशोधन द्वारा 1910 में इसे प्रतिनिधि संस्थाओं में आरक्षण की व्यवस्था 25 जनवरी 2020 तक लागू की गई। अभी 2020 में भी इसमें संशोधन करके और आगे बढ़ा दिया गया है। अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए सेवाओं, सरकारी सेवाओं में दावों, क्लेम्स की व्यवस्था अनुच्छेद 335 के अंतर्गत है और संविधान के अनुसार इन दावों जिनमें, जिन्हें सामान्यतः संरक्षण, आरक्षण के नाम से जाता, जाना जाता है, के लिए कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई। गत कुछ वर्षों में अन्य पिछड़े वर्गों ओबीसी के लिए सेवाओं में आरक्षण की आवश्यकता अनुभव की गई थी। उन्नीस सौ नवासी से इस प्रसंग में तीव्र विवाद की स्थिति बनी। तब केंद्र सरकार की सेवाओं में 8 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे से अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए 27% आरक्षण लागू हो गया, लेकिन इन जातियों के संपन्न तबके को इसका लाभ नहीं मिलेगा। राज्य स्तर पर इस संबंध में अलग-अलग व्यवस्थाएं हैं। इन सभी दलित वर्गों को यह सुविधा इस दृष्टि से दी गई है कि इन वर्गों की बहुत आर्थिक स्थिति बहुत गिरी हुई होने के कारण इन वर्गों को विकास के लिए विशेष सुविधाओं की आवश्यकता है। संविधान की यह व्यवस्था समानता और प्रजातंत्र के सिद्धांतों का उल्लंघन नहीं, वरन वास्तविक और व्यवहारिक रूप में इस सिद्धांत के प्रति प्रयत्न किया गया है। इसके बाद में सामाजिक समानता के बारे में जैसे कि भारतीय संविधान विषय ये दिया गया है कि भारतीय संविधान राजनीतिक समानता के साथ सामाजिक समानता की व्यवस्था भी करता है और आर्थिक समानता लाने का प्रयास करता है। उदाहरणतः संविधान अस्पृश्यता का अंत करता है। अस्पृश्यता को फैलाना या बढ़ावा देना एक दंडनीय अपराध है। नीति निषेध तत्वों के माध्यम से संविधान आर्थिक समानता लाने का प्रयास करता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं सामाजिक समानता में कि सामान्यतः संविधानों के द्वारा अपने नागरिकों की राजनीतिक और कानूनी समानता पर पर ही बल दिया जाता है, सामाजिक समानता पर नहीं। लेकिन भारतीय संविधान की विशेषता यह है कि संविधान के द्वारा सामाजिक क्षेत्र में सभी नागरिकों की समानता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है। इस संबंध में संविधान के अनुच्छेद सत्रह में कहा गया है कि अस्पृश्यता का अंत किया जाता है और उसका किसी भी रूप में आचरण निषेध किया जाता है। किसी भी रूप में अस्पृश्यता का आचरण विधि के अनुसार दंडनीय होगा। भारत में दलित वर्गों की गिरी हुई स्थिति में सुधार करने के लिए संविधान में इस प्रकार की व्यवस्था करना आवश्यक था। व्यवहार में देखा जाए कि अनुच्छेद सत्रह द्वारा की गई व्यवस्था के बावजूद ग्रामीण जाति जनजाति के व्यक्तियों पर अत्याचार की घटनाएं घटित होती रही। इस कारण उन्नीस सौ नवासी में अनुसूचित जाति व जनजाति अत्याचार निरोधक कानून बनाया गया। यह कानून इस उद्देश्य के लिए अब तक बनाए गए कानूनों में सबसे अधिक कठोर रहा है। यह कानून उचित है, लेकिन इस बात का ध्यान रखना होगा कि इस कानून का कोई दुरुपयोग ना करे। यानी इसके अलावा निर्दिष्ट जातियों के लिए विशेष व्यवस्थाएं की गई है, जैसे भारतीय संविधान भा, के भाग सोलह में सोलह के तेरह अनुच्छेद हैं, विशेष रूप से अनुच्छेद तीन सौ तीस से लेकर तीन सौ बयालीस तक में विशेष व्यवस्थाएं करता है। इस इन विशेष व्यवस्थाओं के अंतर्गत संविधान एंग्लो भारतीय समुदाय के लिए लोकसभा में विशेष प्रतिनिधित्व की व्यवस्था करता है। यदि उसे लोकसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्राप्त ना हो, संविधान अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों के लिए भी स्थान निश्चित करता है। प्रशासनिक सेवाओं और शिक्षा संस्थाओं में भी इन जातियों के लिए विशेष सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती है। इसके अलावा जो है लोक कल्याण का राज्य की स्थापना का आदर्श है ये, यानी कि संविधान भारत में पुलिस राज्य की स्थापना नहीं करता, अपितु लोक कल्याण का राज्य की स्थापना करता है। इसका अर्थ है कि यह है कि संविधान राज्य के केवल नकारात्मक कार्यों को ही निर्धारित नहीं करता, बल्कि उसे कुछ सकारात्मक कार्य भी सौंपता है, ताकि संविधान की प्रस्तावना में दिए गए आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, स्थिति एवं अवसर की समानता के आश्वासन को पूरा किया जा सके। पंचवर्षीय योजनाओं, राष्ट्रीय नियोजन, समाजवादी ढांचे की स्थापना का उद्देश्य भारत में लोक कल्याण का राज्य की स्थापना करता है। यानी कि लोक कल्याण का राज्य में संविधान के नीति तत्वों के अध्ययन में अध्ययन से यह नितांत स्पष्ट हो जाता है कि संविधान निर्माताओं द्वारा भारत के लिए एक आदर्श निश्चित किया गया है, वह आदर्श है कल्याणकारी राज्य की स्थापना। भारतीय संविधान निर्माता स्पष्ट रूप से चाहते थे कि भारत की केंद्रीय और राज्य सरकारें भारतीय नागरिकों की को पुष्टिकर भोजन यानी उत्तम प्रकार का भोजन, वस्त्र, निवास, शिक्षा, स्वास्थ्य की अधिकाधिक सुविधाएँ प्रदान करे, उनके जीवन स्तर को ऊंचा उठाए, उनके द्वारा अधिक से अधिक संभव सीमा तक आर्थिक समानता की स्थापना की जाए। केंद्रीय सरकार और राज्य सरकारें संविधान में निर्दिष्ट इस लक्ष्य को प्राप्त करने के निरंतर प्रयत्नशील रहे। इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए नियोजन की पद्धति को अपनाया जाए और श्वेत समाजवादी ढांचे के समाज की स्थापना की नीति निर्धारित की जाए। यानी आज हम देख सकते हैं कि राजस्थान में अभी इस समय इंदिरा रसोई योजना चालू की गई है, वो एक लोक कल्याण का राज्य की अवधारणा को पुष्ट करती है, यानी सही है। इसके अलावा जैसे एक राष्ट्रभाषा की व्यवस्था है, यानी कि संविधान के भाग सत्रह के कुल अनुच्छेद नौ हैं, जिनमें अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक भाषा से संबंधित है। संविधान जहाँ क्षेत्रीय भाषाओं के विकास की पूरी सुविधाएं प्रदान करता है, वहीं राष्ट्रीय एकता और संपर्क भाषा के रूप में देवनागरी लिपि में हिंदी के को राष्ट्रभाषा भी घोषित करता है। केंद्र राज्यों के में हिंदी के विकास के लिए हिंदी निदेशालय की स्थापना की गई है। अर्थात हम कह सकते हैं कि राष्ट्रीय एकता को सुदृढ़ करने के लिए हमारे संविधान में हिंदी को देवनागरी लिपि में भारत की राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है। इसके साथ ही संघीय सरकार के सभी कार्यालयों में संविधान लागू होने के पंद्रह वर्ष बाद तक अंग्रेजों, अंग्रेजी के प्रयोग की आज्ञा दे दी गई है। संविधान में यह भी कहा गया है कि संसद के द्वारा पंद्रह वर्ष बाद भी आज्ञा जारी कर अंग्रेजी के प्रयोग की अनुमति दी जा सकती है। उन्नीस सौ पैंसठ में सहभाषा विधेयक पास कर अनिश्चित काल तक हिंदी के साथ अंग्रेजी को जारी रखने की अनुमति दी गई है। राजभाषा, राष्ट्रभाषा की यह व्यवस्था क्षेत्रीय भाषाओं की प्रकृति में बाधक नहीं है। संविधान में भारतीय भाषाओं को विभिन्न राज्यों में प्रादेशिक भाषा के रूप में प्रयोग करने के लिए स्वीकार कर लिया गया है। अब भारत में बाईस भाषाओं को प्रादेशिक भाषा के रूप में मान्यता प्राप्त है। इसके बाद में हम अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा में वृद्धि के लिए भी अध्ययन करते हैं। अनुच्छेद जो नीति निर्देशक तत्व हैं भाग चार में, उसमें अनुच्छेद इक्यावनवा है, उसमें भारत में अंतर्राष्ट्रीय उद्देश्यों को स्पष्ट करता है। यानी कि भारत अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का इच्छुक है, वह राष्ट्रों के बीच न्याय तथा सम्मानपूर्ण संबंधों को स्थापित करना चाहता है तथा विवादों के निपटारे के लिए शांति में साधनों पर बल देता है। वह किसी दूसरे देश की सीमाओं का अतिक्रमण करना नहीं चाहता है और न ही किसी देश की आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करना चाहता है। भारत की विदेश नीति के मूल तत्वों में विशेष रूप से शांतिवाद, असंलग्नता।
अंतर्राष्ट्रीय कानून और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के प्रति आदर, साम्राज्यवाद और जातिवाद का विरोध आदि। भारतीय विदेश नीति के लक्षण विश्व बंधुत्व की भावना से प्रेरित है। पंचायत राज व्यवस्था को संवैधानिक मान्यता प्रदान करता है, यानी कि स्थानीय संस्थाएं हैं उनको, जैसे कि भारत के संविधान के नीति तत्व में जैसे भाग चार में अनुच्छेद चालीस में स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में ग्राम पंचायतों के संगठन की व्यवस्था संविधान में पहले ही विद्य पहले से ही विद्यमान रही है। इस पर भी तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायतों और नगर पालिकाओं जैसी स्थानीय संस्थाओं की स्वशासन की संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई है। पंचायतों संबंधी, पंचायती राज संबंधी तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायतों को संवैधानिक मान्यता दी गई है और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को और नगर पालिकाओं संबंधी चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन को 1 जून उन्नीस सौ तिरानवे से लागू किया गया है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि तिहत्तरवें संविधान को भाग नौ में और चौहत्तरवें को भाग नौ क में जोड़ा गया है चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा, यानी कि नगर पालिका, नगरीय निगम और पंचायत राज संस्थाओं को भी इसमें महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। ये भारत के संविधान की बहुत बड़ी विशेषताओं में से, यानी हम ये कह सकते हैं कि इसके अतिरिक्त भी हम स्त्री पुरुष की समानता है, राजनीतिक एकता का पोषण आदि का भी भारतीय संविधान की विशेषताएं कही जा सकती है। संक्षेप में हम कह सकते हैं भारत का नवीन संविधान भारत की प्रभुसत्ता का मूल सिद्धांत पर आधारित है और भारतीय जनता की वास्तविक एकता का प्रतीक है। भारतीय संविधान के स्वरूप और विशेषता से स्पष्ट है कि भारत का संविधान एक ऐसा आदर्श प्रलेख है जिसमें सिद्धांत और व्यवहारिकता का श्रेष्ठ समन्वय है। और आज हम इतना ही अध्ययन करेंगे और ये हमने भारतीय संविधान की पूरी विशेषताएं कंप्लीट हुई। धन्यवाद।